Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो गाइस? आई होप सभी ने दिवाली एंजॉय कर लिया होगा, बहुत ही मजे के साथ सब कुछ खत्म हो गया। अब हमें करनी है शुरुआत हमारे आगे के पोर्शन के बारे में। चलो सो कंटिन्यू करेंगे हमारा वही वाला चैप्टर जो कि बड़े ही लंबे टाइम से चल रहा है। इसका है ये लेक्चर नंबर फाइव और आज इस लेक्चर के अंदर आपका ये चैप्टर पूरी तरह से खत्म होने वाला है। सो अगर आप सभी ने लेक्चर वन टू थ्री फोर नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर देख लो, ताकि बढ़िया तरीके से इस चैप्टर का पूरा कॉन्सेप्ट ही आपका अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। ओके, सो ये है टेंथ स्टैंडर्ड हिस्ट्री का सिक्स चैप्टर जिसका नाम है Entertainment and History. सो हमारे एंटरटेनमेंट का हिस्ट्री से क्या रिलेशन है, हमारे हिस्ट्री में एंटरटेनमेंट के कौन-कौन से सोर्सेस थे, किस तरह से एंटरटेनमेंट के वेरियस सोर्सेस हमारे सामने आए, कैसे सिनेमा आया, कैसे कौन सी चीजें आई, वो सारी चीजें हमें इस चैप्टर के अंदर समझना है। ठीक है, तो अगर आप सभी ये आप पहली बार देख रहे हैं इस लेक्चर को, तो चैनल पे अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी फटाफट से अभी से कर लो, बेल आइकन को क्लिक कर दो ताकि आपको नए नए नोटिफिकेशंस आराम से मिलते रहे। ठीक है, और जल्दी से जाकर सारे लेक्चर्स को जरूर से देख लेना। ओके, चलो सो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। और अगर तभी भी आपको किसी भी चीज़ से रिलेटेड, स्टडी से रिलेटेड कुछ भी चीज़ अगर आपको डाउट हो तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, चलो तो बढ़ते हैं हम आगे आज के हमारे लेक्चर के तरफ। तो आज का हमारा टॉपिक है Indian film industry. Indian film industry. So हमने सबसे पहले बेसिक्स ऑफ इंटर, Entertainment समझा। मैं इंटरनेट बोलने जा रही थी, तो इसके अंदर हमें इंटरनेट समझना है ना। तो आ, सबसे पहले हमने क्या देखा, एंटरटेनमेंट क्या है, एंटरटेनमेंट किस तरह से आया, सबसे पहले कौन सी चीज़ें एंटरटेनमेंट के लिए कौन से सोर्सेस आए हुए थे, पहले के टाइम पर क्या चीज़ें लोग यूज़ करते थे एंटरटेनमेंट के लिए, ये आर्कियोलॉजिस्ट ने कहाँ पर ढूंढ निकाला था, कठपुतलियों को ढूंढा था है कि नहीं, ये कहाँ पर ढूंढा था, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को लेक्चर वन के अंदर बताया हुआ है। ठीक है, सो आराम से ज़रूर से देख लेना। ओके, तो अब आगे बढ़ते बढ़ते हम लोग लास्ट टॉपिक पे पहुंच चुके हैं जो कि ये दोनों टॉपिक है, और यहाँ पर हमारा ये चैप्टर बढ़िया तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। ओके, चलो तो सबसे पहले हमें क्या समझना है बच्चों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री। अब इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में हमारा uh, जो ये बोलते हैं ना, आप लोग जो मूवीज देख रहे हो, आप जो बहुत सारे अलग अलग शोज देखते हो, बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेसेस को देखते हो, ये पूरी जर्नी कैसी है, इस वो किस तरह से आए, सिनेमा किस तरह से शुरू हुआ, वही सारी चीज़ें हमें यहाँ पर बताई हुई। ठीक है।
अब यहाँ पर हम सबसे पहले क्या जानेंगे, यहाँ पर हम सबसे पहले जानेंगे कि सिनेमा होता क्या है। ठीक है, सिनेमा क्या होता है, सिनेमा क्या होता है बच्चों, वो एक आ, बोलते हैं ना कि टुगेदरनेस होता है। किसका, कौन सी दो चीज का, आर्ट और हमारा टेक्नोलॉजी। ठीक है, जो सिनेमा है, cinema is a medium that bring together art and technology. तो सिनेमा क्या होता है, जो क्या करता है, मिलाता है। किसे मिलाता है, साथ में लाता है। किसे साथ में लाता है, आर्ट को और टेक्नोलॉजी को। सो आर्ट और टेक्नोलॉजी जब साथ में मिल जाते हैं तो क्या बनता है, तो सिनेमा बनता है, है कि नहीं। सो जो मूविंग, जो मूव होने वाली जो चीज़ें होती है, मूव होने वाला जो पूरा पिक्चर होता है, उस पिक्चर के मूवमेंट को ही हम क्या कहते हैं, सिनेमा कहते हैं, क्योंकि वो एक टेक्नोलॉजी के हेल्प से हो रहा है। एक मूविंग पिक्चर हम जब देखते हैं तो उसे ही हम क्या कहेंगे, वो सिनेमेटोग्राफी होता है। वही क्या करता है, उसी तरह से क्या होता है, क्रिएशन होता है, एक मूवी का क्रिएशन उसी तरह से होता है। वेरियस टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल करके, कैमराज को इस्तेमाल करके, उसके बाद बहुत सारी अलग अलग टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। पहले के टाइम पर तो बहुत कम टेक्नोलॉजीज थी, तो तभी भी बहुत ही आ, आ, बहुत ही मेहनत के साथ उन्होंने बहुत कम टेक्नोलॉजी के साथ में उन्होंने ये सिनेमा को लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की हुई थी। वो जो स्टार्टिंग का टाइम था, और इसके अंदर किस किस ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ है उसे हम लोग देखते हैं। ठीक है, तो ये जो सिनेमा होता है ये सबसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, और इस इंपॉर्टेंट चीज़ के अंदर जो कि हमारे सामने अभी बहुत बड़े बड़े पर्दों पर आ रहा है, बट पहले के टाइम पर ये बहुत ही छोटा होता था, बहुत लोगों के लिए ये बहुत बड़ी बात होती थी कि सिनेमा देखने हम जा रहे हैं, सिनेमा कैसे बनता होगा, वही सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर बताई हुई है। ठीक है, सो ये जो चीज़ है इसके रिलीजिंग में जो सबसे बोलते हैं ना इम्पॉर्टेंट एक हब पॉइंट होता है ना, जहाँ से इस चीज़ की शुरुआत होती है, सो वो शुरुआत कहाँ पर से हुई थी, महाराष्ट्र के अंदर, मतलब कि इस मुंबई के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर ही सिनेमा फर्स्ट टाइम रिलीज हुआ था। फुल फ्लेज एकदम बढ़िया पूरी तरह से कंप्लीट मूवी इसी इसी महाराष्ट्र के अंदर रिलीज हुआ था। और इसी के लिए महाराष्ट्र को क्या कहा जाता है, first film industry, Indian film industry का हब माना जाता है इसे, कि महाराष्ट्र के अंदर ही यहाँ पर क्या हुआ था, सबसे पहले मूवी बनी हुई थी और सबसे पहले मूवी रिलीज़ हुई थी। ये सारी चीज़ें ना महाराष्ट्र के अंदर ही फर्स्ट टाइम हुआ था, तो सबसे पहली चीज़ यहीं पे हुई है। सो ये याद रखना है आपको कि महाराष्ट्र के अंदर ही ये चीज़ें आई हुई है। ठीक है, सिनेमा जो है ये महाराष्ट्र के अंदर ही आया हुआ है। ठीक है, तो वही चीज़ें आप लोगों को बताई हुई है कि फुल लेंथ मूवी जब फर्स्ट टाइम कहाँ पर रिलीज़ की गई थी महाराष्ट्र के अंदर, तो वो मूवी कैसी होती थी, क्या हमारे जैसी मूवी होती थी? जब जो हम जो मूवी देख रहे हैं, बहुत सारी वेरियस मूवीज आ रही है, अलग अलग मूवीज आ रही है हमारे सामने, तो क्या वैसी मूवीज होती थी? नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
तो पहले के टाइम पर पिक्चर्स में मूवी, आप आप जो मूवी देखते हो उस रील के अंदर, उस मूवी के अंदर आपको कोई भी कलर नहीं दिखाई देता था, क्योंकि उतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं था, तो इसकी वजह से कलर को सपोर्ट नहीं करता था, तो कलर उसमें आपको बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता था। अब जब अभी आप देख रहे हो तो आपको बहुत सारे गाने सुनने मिल रहे हैं, बहुत सुंदर सुंदर वॉइस सुनने मिल रहा है, अलग अलग तरह से एसेंट सुनने मिल रहे हैं आप लोगों को कि कोई आ, कोई एक्टर अलग तरह से बोल रहा है, कोई एक्टर अलग तरह से बोल रहा है, है कि नहीं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये भी पहले के मूवी में बिल्कुल भी नहीं होता था, क्योंकि पहले के मूवीज़ में साउंड नहीं होता था, वो साउंडलेस मूवीज़ होती थी, ठीक है। सो याद रखना है आपको, जब फर्स्ट टाइम मूवी रिलीज़ हुआ था तो वो मूवी कैसा था, साउंडलेस मूवी था, कलरलेस मूवी था। वो उसमें सिर्फ क्या होता था, उसमें सिर्फ एक्शन किया जाता था, चीज़ें करके दिखाई जाती थी और उस चीज़ को देख देख कर लोग अपने माइंड में उस चीज़ का आ, सोच लेते थे कि वो क्या बोल रहा है, वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है, वो क्या समझाने की कोशिश कर रहा है, वो चीज़ें लोग सिर्फ ऐसे देखते थे, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें उस टाइम पहले के टाइम पर होती थी, ठीक है। अभी भी ना अगर आ, मैं बात करूँ, जब भी मैं छोटी थी थोड़ी सी, लगभग सात आठ साल की रही होंगी, तभी ना एक कार्टून एक कार्टून नहीं एक शो आता था जो सोनी सब चैनल जहाँ पर तारक मेहता आता है, वहाँ पर एक शो आता था, उसमें ना चुप रहते थे वो लोग, एकदम पूरी तरह से साइलेंट रहता था, उसमें कुछ भी कुछ आवाज़ ही नहीं होता था। और ना उसमें एक आ, मोटा सा अंकल था जो दया है, दया ही था। उसके बाद ना एक छोटा सा गुटली जैसा आदमी था, एकदम छोटा सा। उसके बाद एक लेडी थी, उसकी बहू थी, उसका बेटा था, उसके हस्बैंड थे। तो वो लोग ना पूरा एक सीरियल जैसे बना हुआ था, बट वो ना पूरा साउंडलेस होता था, तो वो देख के लोग अंदाज़ा लगा रहे थे, तो बहुत हंसी आती थी, बहुत हंसी आती थी उसको देख देख के। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी जो अभी के टाइम पर भी कभी कभी आप लोग कहीं पे देख सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें होती थी। तो सोचो कि कितना टेक्नोलॉजी उस टाइम पर बिल्कुल भी नहीं था, तभी भी जाकर उन्होंने इस चीज़ को क्रिएशन में उन्होंने कितना अहम रोल प्ले किया हुआ था, है कि नहीं, उस टाइम के बहुत सारे लोगों ने, ठीक है। तो उसमें आ, उसमें आ, जो कंट्रीब्यूशन है, एक बड़े कंट्रीब्यूशन के रूप में किन लोगों को जाना जाता है, जो आ, हाँ सो माधव राव हो गए, उसके बाद माधवराव पितले, माधवराव पितले, इन्होंने इस चीज़ के अंदर, इस सिनेमेटोग्राफी जो हमारा सिनेमा है, इस सिनेमा के अंदर उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ था, अपना बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया हुआ था। उसके बाद पटवर्धन हो गया फैमिली, कल्याण के अंदर जो पटवर्धन फैमिली है वो लोगों ने, उसके बाद हरीश चंद्र, उसके बाद भटवादेकर, उसके बाद ऑल्सो जो बहुत सारे ऐसे ये सारे पीपल है, इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ था हमारे इस स्टार्टिंग के, स्टार्टिंग का जो सबसे पहले का जो मूवी का जो ये बनने का, सिनेमा बनने का जो ये क्रिएशन का जो टाइम पीरियड था, सबसे पहले के टाइम पीरियड में, उस टाइम पर इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ था, ठीक है। अब जैसे जैसे समय बीतता चला गया वैसे वैसे इस चीज़ के अंदर और भी लोगों ने अपना कंट्रीब्यूशन देना शुरू कर दिया। सो कुछ टाइम के बाद बहुत सारे और लोगों ने एकदम सामने से आकर इस चीज़ के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन दिया। उनमें से कुछ लोगों का हम नाम यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले आ जाते हैं हमारा आ, हमारे आ, गोपाल गोपाल आ, गोपाल रामचंद्र, ठीक है, गोपाल रामचंद्र जी, इन्होंने भी इस चीज़ के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ था। उसके साथ साथ में दादा साहेब तोराने, दादा साहेब तोराने, ये भी, और आ, इन्हें दादा साहेब तोराने भी कहा जाता है। एंड उसके साथ साथ एपी करण एपी करंदीकर, ठीक है, एपी करंदीकर जी, इन्होंने भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ था। उसके साथ साथ एस एन पटनाकर जी, एस एन पटनाकर जी भी इन इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए हुए थे। हमारे सिनेमा के अंदर, हमारे फिल्म इंडस्ट्री के अंदर इन्होंने भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ था। उसके बाद और भी बहुत सारे लोगों ने इस टेक्नोलॉजी के अंदर न्यू न्यू टेक्नोलॉजी ये टेक्नीशियंस को लाया हुआ था, न्यू न्यू टेक्नोलॉजी को लाया हुआ था हमारे इंडिया के अंदर, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को और ज़्यादा आगे ले जाने के लिए ये सारे लोगों ने मिलकर कुछ अच्छा कंट्रीब्यूशन करके एक सुंदर सी मूवी को बनाया था, जो कि कहाँ पर रिलीज़ हुआ था, मुंबई के अंदर रिलीज़ हुआ था। और मूवी का नाम क्या था, आ, पुंदालिक, ठीक है, पुंदालिक इस मूवी का नाम था। और इस मूवी को कहाँ पर रिलीज किया गया था, मुंबई के अंदर रिलीज किया हुआ था। कब जाकर उन्होंने इस मूवी को रिलीज किया था, 1912 में। सोचो 1912 में इस मूवी को रिलीज किया हुआ था, फर्स्ट मूवी, ठीक है, फर्स्ट मूवी को कब रिलीज किया हुआ था, मुंबई में, ठीक है, मुंबई में कब रिलीज किया हुआ था, 1912 को रिलीज किया हुआ था। और जब ये चीज़ आ गई, ठीक है, ये एक मूवी आ जाने के बाद जो कि साउंडलेस मूवी थी, इस मूवी के आ जाने के बाद और भी इस मूवी की सीरीज को कंटिन्यू किया गया और इस चीज़ के अंदर बहुत सारे लोगों ने एकदम सामने से आकर उतर कर इस चीज़ के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन किया हुआ था और बहुत सारी मूवीज़ को रिलीज़ किया हुआ था, जिसमें से और भी बहुत सारी मूवीज़ को हम देखने वाले हैं। तो नेक्स्ट मूवी आ जाता है हमारा राजा हरिश्चंद्र। राजा हरिश्चंद्र के बारे में, हरिश्चंद्र एक राजा थे जो कभी अपनी लाइफ में झूठ नहीं बोलते थे, ठीक है, उनको राजा हरिश्चंद्र ने कभी अपनी ज़िंदगी में झूठ नहीं बोला हुआ था और वो इसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थे। तो उन उस पर्सन के बारे में एक मूवी निकाली गई थी जिसका नाम था राजा हरिश्चंद्र। और ये मूवी के डायरेक्टर कौन थे, आ, फाल्के थे। Phalke was the first to be processed completely in the India के अंदर। इंडिया के अंदर फर्स्ट टाइम ये कंप्लीट मूवी को प्रोड्यूस किया गया था, लोगों के सामने लाया गया था फाल्के जी के द्वारा। कौन फाल्के जी? दादा साहेब फाल्के द्वारा इस मूवी को रिलीज किया गया था इंडिया के अंदर, ठीक है। उसके बाद आ, ये रिलीज कब किया गया था? ये रिलीज अगेन मुंबई के अंदर रिलीज किया गया था, जैसा कि हमने स्टार्टिंग में ही देखा था। क्या हम लोग महाराष्ट्र को मूवी का हब मानते हैं, यहाँ पर फर्स्ट टाइम मूवीज़ को बहुत ही लार्ज स्केल पर यहाँ यहाँ पर मुंबई के अंदर ही मूवीज़ को रिलीज़ किया गया था फर्स्ट टाइम, ठीक है। सो महाराष्ट्र के अंदर ही मुंबई आता है, ये याद है ना आप सभी को। चलो, तो।
मुंबई के अंदर ही इस मूवी को अगेन रिलीज किया गया था। कब रिलीज किया गया था? 1913 को, 1913 को रिलीज किया गया था। नेक्स्ट मूवी कहाँ पर? मुंबई के अंदर अगेन, ठीक है। सो ये याद रखना है आप लोगों को कि मूवी फर्स्ट टाइम मुंबई के अंदर ही रिलीज हुआ था, ठीक है। अब ये मूवीज जैसे आई उसके बाद और भी लोगों ने इस मूवीज के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन करना शुरू कर दिया था और उसके साथ साथ इन्होंने और भी बहुत सारी साइलेंट मूवीज़ को, साइलेंट मूवीज़ मतलब कि जिसमें साउंड नहीं होता, साउंडलेस मूवीज़ को रिलीज़ करने में अपना कंट्रीब्यूशन किया हुआ था। बहुत सारी अलग अलग मूवीज़ को उन्होंने रिलीज़ किया हुआ था, जिसमें से सबसे पहला आ जाता है हमारा आ, मोहिनी सत्य आ, Mohini Bhasmasur, yes, Mohini and Bhasmasur. So Mohini and Bhasmasur क्या है? मोहिनी और भस्मासुर की स्टोरी, जो भस्मासुर को मारने के लिए विष्णु जी ने मोहिनी का अवतार लिया हुआ था और तब जाकर इस उसमें जो जब भस्मासुर उनसे मोहित हो गया तब जाकर उसके सर पे ऐसे करके मार दिए, तब जाकर वो क्या हो गया, मर गया, मतलब मर गया कि कुछ तो भी होता है ये चीज़। ये पूरी स्टोरी के बारे में, इस स्टोरी के बारे में फिल्म को क्रिएशन, फिल्म के रूप में क्रिएट करना, ये लोगों को दिखाना, ये पूरी स्टोरीज को लोगों तक पहुंचाना, ऐसी बहुत सारी अलग अलग मूवीज़ को रिलीज़ किया गया था। उसके बाद आ, सावित्री और सत्यभामा, हाँ सत्यवान, यस सत्यवान, ठीक है, सावित्री और सत्यवान। सो सत्य सावित्री और सत्यवान मतलब जो सावित्री जो थी ना वो अब उनका हस्बैंड था सत, आ, सत्यवान। सो सत्यवान के लिए वो ना बहुत मतलब बोलते हैं ना कि वो मर गए थे तो उनको उसने मृत्यु लोक से खींच के लाया हुआ था। मृत्यु लोक से खींच के मतलब ऐसे हाथ पकड़ के खींच के नहीं लाया हुआ था, उसके लिए बहुत ज़्यादा तपस्या की उसने, बहुत ज़्यादा मेहनत किया, किस किस से लड़ा झगड़ा ये सब कर करके, बहुत वो स्टोरी है पूरी। तो वैसे करके एक मूवी को क्रिएट किया गया। तो ऐसी बहुत सारी अलग अलग मूवीज जो कि किस पे बेस्ड थी, हमारे ट्रेडिशन पे, हमारे कल्चर पे, तो ऐसे भगवान से रिलेटेड हमारे ट्रेडिशन को दर्शाने वाले ऐसे बहुत सारी अलग अलग वेरियस मूवीज़ को क्रिएट किया गया था दादा साहेब फाल्के द्वारा और उसके साथ साथ और भी बहुत सारे लोगों द्वारा, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी मूवीज़ है, आई होप सो सबको समझ में आ रहा होगा। जैसे जैसे टाइम पीरियड आगे बढ़ रहा था वैसे वैसे और भी बहुत सारी मूवीज़ रिलीज़ हो रही थी, अलग अलग जगह पर रिलीज़ हो रही थी। तो ऐसी बहुत सारी मूवीज़ है आप लोगों को टेक्स्ट बुक में गिवन है, सो उन मूवीज़ को आप लोग एक बार रीड कर लेना, ठीक है। चलो सो नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है। चलो सो नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, entertainment and professional opportunities. तो entertainment and professional opportunities का मतलब क्या होता है? एंटरटेनमेंट तो ठीक है हमें पता चल गया, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट के अंदर क्या आ जाता है, मूवीज आ जाता है, ड्रामा आ जाता है कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने ड्रामा लिखा है बट इसके साथ साथ और भी चीज़ें आएगी इसके अंदर, जो कि है हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा।
यस, सो नेक्स्ट टॉपिक इसके साथ साथ ड्रामा पहला हमारा पॉइंट आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा हमारा, उसके बाद आ जाएगा हमारा सिनेमा, ठीक है, ठीक है। सो मूवी आ जाए, पहले हमारा आ जाएगा ड्रामा और उसके बाद आ जाएगा हमारा सिनेमा। सो सबसे पहले हम लोग ये चीज़ हमने डिस्कस कर ली है, कंप्लीट कर लिया है। उसके आगे हम लोग बढ़ने वाले हमारे एंटरटेनमेंट एंड प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ। तो Entertainment क्या होता है? Entertainment के अंदर ड्रामा आ जाता है, मूवीज आ जाती है, है कि नहीं, फिल्म इंडस्ट्री जो है, ये सारी चीज़ें Entertainment के अंदर आ जाता है। अब Entertainment के अंदर कौन सी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, उसके अंदर वर्क कौन सा मिलता है, काम कौन सा मिलता है, क्योंकि अगर कोई भी चीज़ हो रही है उसके अंदर हम कुछ काम करेंगे, हमें कुछ पैसे मिलेंगे, तभी जाकर हम उसमें काम करने वाले हैं ना, है कि नहीं। अभी अगर मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रही हूँ, मैं आप लोगों के लिए वीडियोज़ बना रही हूँ, पढ़ाई कर रही हूँ और आपको पढ़ा रही हूँ, तो वो चीज़ करने के लिए मुझे कहीं से पैसे मिल रहे हैं, है कि नहीं। तो उसी तरह से जो मूवीज़ में एक्टर, एक्ट्रेसेस, बहुत सारे डायरेक्टर, अलग-अलग जो लोग होते हैं वो काम करते हैं, तो उनको काम करने के बदले पैसे मिलते हैं। तो वो पैसे मिल रहे हैं मतलब कि उनको कुछ तो भी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है वर्क करने के लिए, ठीक है। तो उन्हीं चीज़ों को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं ड्रामा। अब ड्रामा के अंदर कौन से प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी? ड्रामा के अंदर एक्टर एक्ट्रेसेस होते हैं, है कि नहीं, ऑफ कोर्स होते हैं। अब उसके अंदर वेल नोन पर्सन चाहिए हमें। कौन चाहिए? वेल नोन पर्सन चाहिए जो स्टेज के बारे में जानता हो, स्टेज के बैकग्राउंड के बारे में जानता हो, बैकग्राउंड को कैसे हम क्रिएट करें, बैकग्राउंड को हम कैसे क्रिएटिव बनाएं, ऐसे बहुत सारे लोगों की ज़रूरत होती है। वहाँ पर जो जब किसी जगह पे ड्रामा दिखाया जा रहा है तो वहाँ पर बहुत सारे असिस्टेंट्स होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जिनको संभालना पड़ता है, तो ऐसे लोगों को हायर किया जाता है। उनको आ, सही ढंग से बिठाना हो गया, चाहे वो आ, पर्दे का जो शो है उसको कब स्टॉप करना है, कब ऑन करना है, उसकी कोई मिमिक्री कर रहा है क्या, हम कोई ड्रामा दिखा रहे तो हमें बहुत सारी वेरियस चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, उन सभी चीज़ों को प्रोवाइड करवाने वाला ऐसे बहुत सारे अलग-अलग प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है हमें ड्रामा के फील्ड में। एंड then again अगर हम लोग आगे बढ़ जाए तो सिनेमा की अगर हम लोग बात करेंगे तो सिनेमा के अंदर अगर आप सभी मूवीज़ थोड़ा बहुत भी देखते हैं, आप में से सभी ऐसे होंगे कि मूवीज़ देखते ही होंगे, बट कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो मूवीज़ नहीं देखते होंगे, इन्हें इंटरेस्ट नहीं होगा। तो फिर भी आपको इतना तो ज़रूर से पता होगा कि सलमान खान है, शाहरुख खान है, कैटरीना कैफ है, दीपिका पादुकोण है, ऐसी बहुत सारी हीरो हीरोइंस, बहुत सारे चाइल्ड एक्ट्रेसेस होते हैं, बैकग्राउंड डांसर्स होते हैं, सिंगर्स होते हैं। बैकग्राउंड में जो जब मूवी बन जाती है, ठीक है, आपको ये पता होगा कि नहीं पता होगा कि जो मूवी बनती है सो वो हर एक चीज़ एकदम रियल नहीं होती है। हर एक चीज़ जो उनके बैकग्राउंड में जो चीज़ें हो रही है वो पूरा रियल नहीं होता है, उसे एडिट किया जाता है। सो वो जो एडिटर होता है उसकी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल जाएगी। जो एडिटर्स होते हैं बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद जो बैकग्राउंड एडिट करते हैं वो लोग तो आप लोग को बता ही दिया मैंने। फिर उसके बाद इसके अंदर ये सब चीज़ें लाई जाती है, ग्राफिक्स को लाया जाता है। अभी के टाइम पर ग्राफिक्स लाया जाता है, बट पहले के टाइम पर ग्राफिक्स वगैरह नहीं था, बट फिर भी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर ग्राफिक्स डिज़ाइन ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग भी आ जाता है, ठीक है। सो ये सारी ऐसी बहुत सारी अलग अलग अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती है। अब जैसे अगर हम किसी भी हीरो हीरोइन को डायरेक्ट कोई भी कपड़े पहन के डायरेक्ट उनको सामने खड़ा कर देंगे क्या? नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं कर सकते, वो बहुत गंदे दिखेंगे, ठीक है। तो उनको रेडी करने के लिए बहुत सारे स्टाइलिस्ट की ज़रूरत होती है। हेयर जो हेयर स्टाइलिस्ट होते हैं, बाल बना कर देते हैं उनका, उनकी ज़रूरत होती है। वो जो अलग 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 कॉस्ट्यूम्स पहनते हैं वो, सो कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर्स की ज़रूरत होती है। मेकअप दादा की ज़रूरत होती है, उनको मेकअप करने वाले अलग से लोग आते हैं जो उनको मेकअप करते हैं, रेडी करते हैं उस रोल के लिए। उसके बाद डांसर्स की ज़रूरत होती है, बहुत सारे अलग अलग डांसर्स की ज़रूरत होती है, सिंगर्स की ज़रूरत होती है, फिर कोरियोग्राफर की ज़रूरत होती है जो उन्हें डांस सिखाता है। जो हीरो हीरोइंस होते हैं उन्हें ऑलरेडी डांस वांस नहीं आता है, उनको सिखाने वाले बहुत सारे लोग आते हैं, बड़े बड़े कोरियोग्राफर्स आते हैं। आपने पुनीत सुना होगा ना, पुनीत को, राघव को सुना होगा आपने, धर्मेश को सुना होगा आपने, रेमो डिसूजा को सुना होगा आपने। तो ये सब जो है, ये लोग सब क्या है, वो सारे कोरियोग्राफर्स है। जो कोरियोग्राफर्स क्या करते हैं, उन्हें सिखाते हैं। उसके बाद डायरेक्टर, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, डायरेक्टर है। डायरेक्टर क्या करता है, क्रिएट करता है उस मूवी को। उसके बाद राइटर हो जाते हैं जो उस मूवी के डायलॉग्स को, उस मूवी के स्टोरी को लिखता है, वो उसे हम क्या कहते हैं, राइटर कहते हैं, स्टोरी राइटर कहते हैं। फिर डायलॉग राइटर्स अलग हो जाते हैं, ठीक है। बहुत सारी ऐसी बहुत सारी वेरियस प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है हमारे सिनेमा के अंदर, ड्रामा के अंदर। सो ड्रामा अभी तो ज़्यादा बड़े लेवल पे नहीं चलता है, I guess चलता भी होगा। सो ड्रामा के बारे में तो बहुत ज़्यादा नहीं सुन सकते हम लोग, बहुत ज़्यादा देखने भी नहीं जाते हम, बट सिनेमा के बारे में सभी को पता है कि मूवीज़ एक के बाद एक के बाद एक आती ही रहती है। तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप सभी के लिए बहुत सारी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है। तो वही सारी चीज़ें हमें यहाँ पर बताया हुआ है कि कौन कौन सी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़ हमें सिनेमा के अंदर दिखाई देती है, इस फील्ड के अंदर, इस इंडस्ट्री के अंदर ऐसी बहुत सारी अलग अलग प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज है। I hope so सभी को ये दोनों टॉपिक बढ़िया तरीके से क्लियरली समझ में आ गया होगा। और आ गया तो क्या करना है, वीडियो को लाइक ज़रूर से करना है, और अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करना है, और अगर कोई भी डाउट हो तो मुझे इंस्टा पर जाकर फॉलो करना है और यहाँ पर आपको मैसेज करना है, ठीक है। चलो सो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।